हाई प्रेंड्स सेल्फ एजूकेशन के चैनल पे आप सब का स्वागत हैं आपको पता ही होगा कि हम अपने चैनल पे उनीक ओमेंट जोब के बारे में बात करते हैं जिन में कोई रिटिन एक्जाम नहीं होता है तो चलिए विडियों को सुरू करते हैं यह वेकेंसी आपके आये है रिजियोनल सेंटर ओफ और उर्बान एंभायरमेंटल स्टोरीज इसमें आपको फिल्ड इन्वेस्टिगेटर की वेकेंसी देखने को मिलेगी टोटाल वेकेंसी आपकी एट है जोब का लोकेशन आपका लोखनो उत्तर प्रदस में रहेगा एपलाइंग मोड आप इसे एमेल से एपलाइ करेंगे एमेल से आप इसे केस से एपलाइ करेंगे मैं आपको आगे विडियो में बता दूंगा अब आता है इसके official website के बारे में देखिए इसकी official website है www.rcu.eslu यह इसकी official website है अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप इस official website पर जाकर इसकी official notification को अच्छे तरह से बढ़ सकते हैं वेकेंसी डेटेल्स रिसोर्च ओफिसर की one post है डाटा एनलिस्ट की one post फिल्ड इन्वेस्टिकेटर की six post अब आते हैं हर वेकेंसी के लिए अलग अलग qualification है रिसोर्च ओफिसर के लिए the candidates most है past post graduation in any social science और management environmental science urban planning और the equivalence from a recognized board with more than five years experience in research project including field survey data collection data analysis and report writing देखिये रिसोर्च ओफिसर की वेकेंसी को एपलाई के लिए आप पीजी पास होने चाहिए post graduation इसके साथ है आपका five years का experience होना चाहिए प्रोजेक्ट पर data analyst के लिए the candidate most have passed post graduation in any social science management environmental science or the equivalence from a recognized board with two years experience in research project including field survey data collection data analysis के लिए आपका two years का experience होना चाहिए और field investigator के लिए आपका post graduation social science पर होना चाहिए उसके साथ five years का experience होना चाहिए research project पर इसके बार में आपको official notification में जानकर मिल जाएगी अब आते हैं salary के बार में research officer के लिए twenty thousand data analysis के लिए twenty thousand और field investigator के लिए fifteen thousand salary रखा गया है यह आपकी initial salary है कि सिलेक्शन प्रोसेस क्यांडिड़ेट विल बी selected on interview आपका selection इंटर्व्यू से होगा कोई आपका exam नहीं होगा इससे आप आप कैसे apply करेंगे इससे आप email से apply करेंगे तो उससे पहले आपको क्या करना है इसकी जो ऑफिशाल अपसेट है double double dot rcues locknow.org पर जाना है बहाँ पर जाने के बाद आपको इसकी official notification मिल जाएगी उससे आप अच्छी तरह से पहले पढ़िए उसके बाद उसमें आपको email address मिल जाएगा जो आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा बही email address है इसी address पर आपको यह जो address है इसी address पर आपको आपकी document को send करना है भेजना है अगर आपको इसके रिल्टर कोई वीड़ाउट हो तो आप हमें comment में फूश सकते हैं important dates देखिए starting date आपका 4 December है last date 15 December अगर आपको वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप सबसे पहले सारी जोब के आपडेट पास सकें thank you